नमस्कार, झारखंड में सियासत की गहमा-गहमी जोरों पर है। झारखंड में विधानसभा के चुनाव चल रहे हैं और राज्य में पाँच चरणों में विधानसभा के चुनाव होंगे। चुनाव नतीजे 23 दिसंबर को आएँगे। झारखंड, जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी और आजसू, ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन, दोनों दलों की गठबंधन सरकार है। अब लेकिन वहाँ पर झारखंड में बीजेपी के लिए खासी मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। सबसे बड़ा सवाल झारखंड की राजनीति में झारखंड में यही है कि क्या वहाँ पर बीजेपी सत्ता में वापसी कर पाएगी, क्योंकि जो बीजेपी की राज्य में सहयोगी है आजसू, ऑल झारखंड स्टूडेंट्स यूनियन, उसने बीजेपी से नाता तोड़ लिया है। सीटों के बंटवारे को लेकर आजसू की बीजेपी के साथ तनातनी थी और जो उसके प्रमुख सुदेश महतो हैं आजसू के अध्यक्ष, उन्होंने बहुत लंबे विचार विमर्श के बाद, सोच समझने के बाद अकेले दम पर चुनाव मैदान में उतरने का फैसला किया है। इससे बीजेपी की मुश्किलें निश्चित रूप से बढ़ रही हैं, क्योंकि दूसरी ओर जो विपक्ष का महागठबंधन है वो भी वहाँ पर तैयार हो गया है और कांग्रेस, आरजेडी और झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम, ये तीनों दल मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। बीजेपी के सामने मुश्किलें इतनी नहीं है, मुश्किलें और ज्यादा हैं। मुश्किलें ये हैं कि बीजेपी के जो वरिष्ठ नेता हैं सरयू राय झारखंड में, उन्होंने वहाँ पर बगावत की है और ऐलान किया है कि वो भी चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा लोक जनशक्ति पार्टी जो एनडीए में सहयोगी है और केंद्र सरकार में भी रामविलास पासवान उसके कोटे से एनडीए में मंत्री हैं, उसने भी ये ऐलान किया है कि वो झारखंड में 50 सीटों पर चुनाव लड़ेगी। इसके अलावा जनता दल यूनाइटेड, जिसके साथ बिहार में बीजेपी सरकार चला रही है, उसने भी कहा है कि वो झारखंड में चुनाव लड़ेगी। ऐसे हालात में वैसे लोक जनशक्ति पार्टी और जनता दल यूनाइटेड का बहुत ज्यादा जनाधार झारखंड के अंदर नहीं है, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी के सामने आजसू के जाने के बाद कुछ जो मुश्किलें आई हैं उन मुश्किलों में इजाफा जरूर हो सकता है। यानी कि एलजेपी, लोक जनशक्ति पार्टी और जेडीयू बीजेपी की मुश्किलें निश्चित रूप से बढ़ा सकते हैं। अगर पिछले पांच सालों की बात करें झारखंड में, तो झारखंड में मॉब लिंचिंग के नाम पर बहुत सारी हत्याएँ हुई हैं और इन घटनाओं के कारण निश्चित रूप से देश भर में झारखंड की एक नकारात्मक छवि बनी है। वहां पर विपक्षी दलों ने राज्य सरकार पर सवाल उठाए हैं कि इस तरह की घटनाएँ राज्य में क्यों हो रही हैं और इसको लेकर कई बार राज्य के मुख्यमंत्री और राज्य सरकार के मुखिया रघुवर दास को भी कई बार इसका जवाब देते समय असहज होना पड़ा है, क्योंकि ऐसी घटनाएँ ऐसी घटनाएँ सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुई थी और निश्चित रूप से वहां की राज्य सरकार को की कार्यप्रणाली पर सवाल उठे थे। अब बात करते हैं विपक्षी महागठबंधन की। विपक्ष में जो महागठबंधन है उसमें हेमंत सोरेन सबसे बड़े नेता हैं और लोकसभा चुनाव के दौरान ही ये बात तय हो गई थी कि राज्य में अगर विपक्षी महागठबंधन बनेगा तो हेमंत सोरेन ही इसके नेता होंगे।
इसके अलावा इस गठबंधन में कांग्रेस भी शामिल है और राष्ट्रीय जनता दल, जिसका बिहार में अच्छा जनाधार है, वो भी इस गठबंधन में शामिल है। इन तीनों दलों ने सीटों का बंटवारा भी कर लिया है और पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार में ताकत भी झोंक दी है। झारखंड में विधानसभा की इक्यासी सीटें हैं और इसमें जेएमएम झारखंड मुक्ति मोर्चा वो तैंतालीस सीटों पर चुनाव लड़ रहा है, जबकि कांग्रेस इकतीस सीटों पर और आरजेडी सात सीटों पर चुनाव लड़, लड़ रही है। ऐसे हालात में देखना यह होगा कि ये जो महागठबंधन है ये कितनी टक्कर भारतीय जनता पार्टी को दे पाता है, क्योंकि बीजेपी के लिए खतरे बहुत ज्यादा है, अपने सहयोगियों से उस से उसके लिए खतरा है। एक और बड़ी ताकत झारखंड में है बाबूलाल मरांडी। मरांडी राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं और इस बार भी उन्हें बहुत समय तक मनाया गया कि वो विपक्षी दलों के महागठबंधन में शामिल हों, जिससे महागठबंधन मजबूत बन सके। लेकिन सीटों के बंटवारे को लेकर मरांडी की पार्टी का महागठबंधन के जो बाकी दल हैं उनसे राब्ता कायम नहीं हो पाया और इस वजह से जेवीएम जो उनकी पार्टी है झारखंड विकास मोर्चा, उसने यह ऐलान किया कि वो राज्य की सभी इक्यासी सीटों पर अकेले दम पर चुनाव लड़ेगी। इससे होगा ये कि कहीं ना कहीं महागठबंधन के जो वोट है या जो बीजेपी के जो खिलाफ वोट है वो बटेगा, क्योंकि अगर झारखंड विकास मोर्चा बाबूलाल मरांडी की जो पार्टी है अगर वो महागठबंधन के साथ रहते तो इससे ये वोट कंसोलिडेट होता जो बीजेपी के खिलाफ रहता जो वोट था। लेकिन ऐसे हालात में झारखंड विकास मोर्चा कुछ न कुछ वोटों को पर असर डालेगा और इससे निश्चित रूप से महागठबंधन का को नुकसान हो सकता है और ये बीजेपी के लिए एक तरह से थोड़ा सियासी फायदे का सौदा कहा जा सकता है, क्योंकि अगर जेवीएम इस गठबंधन महागठबंधन में शामिल होती तो निश्चित रूप से बीजेपी की सियासी मुश्किलें बढ़ सकती थी। अगर 2019 का जो अभी लोकसभा चुनाव हुआ है उसके हिसाब से देखें तो राज्य में लोकसभा की 14 सीटें हैं और इसमें से 12 सीटों पर बीजेपी और आजसू को बढ़त मिली थी, यानी कि वो जीते थे। और अगर लोकसभा चुनाव के नतीजे को विधानसभा चुनाव में सीटों के हिसाब से देखेंगे तो बीजेपी को सत्तावन सीटों पर जबकि आजसू को 6 सीटों पर वो ये दोनों दल आगे रहे थे। तो उसके बाद बीजेपी बहुत उत्साहित थी और उसने राज्य में मिशन पैंसठ प्लस का नारा दिया था। लेकिन हरियाणा और महाराष्ट्र के चुनाव नतीजे जो आए हैं उन्हें देखकर बीजेपी को मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि उसे ये उम्मीद थी कि हरियाणा और महाराष्ट्र में अगर वो एक बड़ी जीत हासिल कर लेगी तो इसका असर झारखंड में भी होगा। बीजेपी की अगर बात करें तो बीजेपी का पूरा दारोमदार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और केंद्र में गृह मंत्री अमित शाह पर है। और इसके अलावा नितिन गडकरी, राजनाथ सिंह, कार्यकारी अध्यक्ष जेपी नड्डा और भी कई नेता पार्टी के लिए चुनाव प्रचार करेंगे, रैलियां करेंगे और वोट मांगेंगे। लेकिन मुख्यतया अमित शाह और नरेंद्र मोदी पार्टी के लिए प्रचार करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले भी एक कुछ दिन पहले एक रैली झारखंड में बीजेपी के लिए कर चुके हैं और हरियाणा और महाराष्ट्र के चुनाव नतीजों के बाद बीजेपी इस बात को लेकर अलर्ट है कि उसको इस चुनाव को जीतना है, कहीं यहाँ कोई कमी पेशी न रह जाए। अब इसमें सवाल यही है कि जब आजसू, एलजेपी और जेडीयू जब बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं तो ऐसे में बीजेपी <clears throat> किस तरीके से अपनी चुनावी नैया को पार करेगी, क्योंकि उसने नारा तो मिशन पैंसठ प्लस का दिया है, लेकिन हालात राज्य में वैसे नहीं है जिसमें वो एक बड़ी जीत हासिल कर सकती है। देखना होगा कि जो विपक्ष का महागठबंधन है, जिसमें जेएमएम कांग्रेस और जेएमएम कांग्रेस और आरजेडी शामिल है, और इस तरफ बीजेपी है, और इस तरफ आपकी झारखंड विकास मोर्चा है, लेफ्ट फ्रंट है, और भी छोटी पार्टियां हैं, पूरी ताकत लगा रही हैं। देखना होगा कि झारखंड की जनता क्या एक बार फिर से रघुवर दास सरकार को, बीजेपी सरकार को जनादेश देती है या महागठबंधन को सत्ता मिलती है, क्योंकि अगले एक डेढ़ महीने तक जब तक चुनाव नतीजे आएंगे तेईस दिसंबर तक, झारखंड में लगातार सियासी गहमागहमी बनी रहेगी। आप देखते रहिए Satya Hindi डॉट कॉम। जाने से पहले एक अपील मैं आपसे जरूर करना चाहूंगा कि सत्य हिंदी के फेसबुक पेज को लाइक करें, ट्विटर पर हमें फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।